नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं यूपी पीजीटी का जो सिविक्स का जो सब्जेक्ट है, उसका जो सिलेबस है वो क्या है, वो हम डिटेल से हम चर्चा करेंगे आज इसके ऊपर। तो आप जान लीजिए वो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, वो क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमें नागरिक शास्त्र में आपको पढ़नी है, सिविक्स के अंदर पढ़नी है। यदि आप यूपी पीजीटी का एग्ज़ाम देने की तैयारी कर रहे हैं, आप प्रिपरेशन में लगे हुए हैं कि आप आने वाले वर्षों में यूपी पीजीटी का जो एग्ज़ाम है सिविक्स सब्जेक्ट से, वो यदि आप देने जा रहे हैं पॉलिटिकल साइंस से। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर आपको नागरिक शास्त्र के जो सिविक्स सब्जेक्ट है यूपी पीजीटी का, उसकी संपूर्ण तैयारी की जाएगी, आपको करवाई जाएगी। इसमें आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किए करवाए जाएंगे, एमसीक्यू सॉल्व करवाए जाएंगे और जो भी थ्योरीज हैं, इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं, वो भी हर जो आपको है पढ़ाई जाएगी, समझाई जाएगी, जिससे आप जो है अपने नागरिक शास्त्र की जो पढ़ाई है घर बैठे आसानी से कर सकते हैं बिना किसी कोचिंग के। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं वो कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो हमें सिविक्स में पढ़ने हैं यूपी पीजीटी के लिए। तो ये सिलेबस मैंने दोस्तों डाउनलोड किया है आप लोगों के लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सेवा चयन बोर्ड जो है उसकी साइट से, तो आप देख लीजिए। आपको सबसे पहले यहाँ पर पढ़ना है नागरिक राजनीति सिद्धांत, जो पॉलिटिकल जो थ्योरीज हैं वो आपको पढ़नी है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ से प्रश्न जो है आपका हर बार बनता ही बनता है। मैं आपको बता देता हूँ इसको आ, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। आपका जो नागरिक शास्त्र नाग, राजनीतिक सिद्धांत है, इसके अंदर आपको राजनीतिक शास्त्र में इसकी जो परिभाषाएं हैं, परिभाषाएं महत्वपूर्ण हैं। इसमें एक प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा। विषय क्षेत्र एवं अध्ययन है। हम राजनीति सिद्धांत के अंदर क्या-क्या चीज़ों को पढ़ते हैं, इसका क्षेत्र क्या है और इसकी जो अध्ययन की पद्धतियां हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे सिलेबस के अंदर। और इसमें फिर उसके बाद राज्य आ जाता है। राज्य की जो परिभाषा है आपकी, उसके तत्व हैं, राज्य के उत्पत्ति के विभिन्न सिद्धांत भी हैं जो वो देखेंगे, और राजनीतिक अवधारणाएं जो हैं वो इसमें देखेंगे। इनकी डिटेल्स की जो वीडियो हैं, जो थ्योरी की वीडियो हैं, वो आने वाले समय में आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि उन वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। यदि आप यूजीसी नेट पॉलिटिकल साइंस से भी तैयारी कर रहे हैं तो भी ये चैनल आपके लिए उपयुक्त है। आपको यहाँ पर यूजीसी नेट पॉलिटिकल साइंस की जो है तैयारी करवाई जाएगी पेपर वन के साथ। और उसके बाद दोस्तों आपका जो इम्पोर्टेंट टॉपिक आता है संप्रभुता, सॉवर्निटी। सॉवर्निटी में आपको उसका अर्थ, उसकी प्रमुख विशेषताएं, संप्रभुता के प्रकार, एकलवादी और बहुलवादी सिद्धांत और इससे संबंधित जो भी आपके चिंतक हैं, महोदय हैं, इनको आपको पढ़ना है इसके अंदर। उसके बाद आपका आ जाता है कानून।
कानून की यहाँ पर आपको परिभाषा देखनी है, कानून के जो स्रोत हैं, सोर्सेज हैं कि कानून किस प्रकार से बना है, कहाँ से कानून लिया गया है, क्या ऐसी परिस्थितियाँ बनी, क्या ऐसी घटनाएँ घटी जिससे हमें कानूनों को तैयार करना पड़ा। और कानून और नैतिकता जो एथिक्स हैं कानून के साथ वो किस प्रकार से संबंधित है वो हमें पढ़ना है इसमें। स्वतंत्रता, समानता, अधिकार, न्याय, ये जो आपकी राजनीतिक अवधारणाएं ये आपको इसके अंदर पढ़नी है। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहाँ से प्रश्न अक्सर बनते हैं। उसके बाद आ जाता है राजनीतिक वाद, जो उसके जो कॉन्सेप्ट्स हैं, व्यक्तिवाद, उदारवाद, प्रत्ययवाद, अराजकतावाद, फांसीवाद, वैज्ञानिक समाजवाद, जिसको हम मार्क्सवाद के नाम से भी जाना जाते हैं, प्रजातंत्र एवं अधिनायक तंत्र। प्रजातंत्र आपका दोस्तों हो गया लोकतंत्र। तो ये कुछ टॉपिक्स हैं इसमें हमें आपको पढ़ने हैं। उसके बाद आ जाता है हमारा राजनीतिक दर्शन, जो हमारे वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स हैं और जो इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स हैं उनका सम्मिश्रण है इसके अंदर। आपको दोनों ही इसमें पढ़ने हैं और सिलेबस में बाकायदा स्पष्ट है कि आपको कौन-कौन से दर्शन दार्शनिकों को पढ़ना है। जैसे वेस्टर्न में जो पश्चिमी राजनीतिक हैं उसमें प्लेटो, अरस्तु, हॉब्स, लॉक, मॉन्टेस्क्यू, रूसो, जे एस मिल वगैरह, कार्ल मार्क्स, लेनिन, माओ त्से तुंग। और जो भारतीय विचारक हैं इसमें मनु, कौटिल्य, गांधी, नेहरू, अंबेडकर, लोहिया और जयप्रकाश नारायण के राजनीतिक दर्शन हमें इसमें देखने हैं। वो मैं आपको अच्छे से तैयार करवा दूंगा, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना वो मैं आपको आने वाली वीडियोस के अंदर बताता रहूँगा। तो ये हमारा पहला पार्ट हुआ राजनीतिक सिद्धांत का, पॉलिटिकल थ्योरी का। अब बात करते हैं दोस्तों तुलनात्मक राजनीति की, कॉम्पैरेटिव पॉलिटिक्स की। तो कॉम्पैरेटिव पॉलिटिक्स में हमें क्या देखना है दोस्तों, फेडरलिज्म, संघवाद को देखना है। इसके प्रमुख तत्व क्या हैं, प्रवृत्तियां एवं समस्याएं क्या हैं, क्या समस्याएं आती है फेडरलिज्म में, संघवाद के अंदर, वो हमें देखनी है। और नागरिकों के मौलिक अधिकारों एवं कर्तव्य, नागरिकों के कौन-कौन से मौलिक अधिकार हैं, उनके क्या-क्या कर्तव्य हैं, उस पर हमें एक दृष्टि डालनी है। सब मैं आपको अच्छे से तैयार करवाऊंगा दोस्तों, एक भी टॉपिक इसमें से ऐसा नहीं छोड़ूंगा जो इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। आपकी संपूर्ण तैयारी करवाऊंगा। आप इसी चैनल के माध्यम से दोस्तों, मैं आपसे आज यहाँ पे प्रॉमिस करता हूँ, आपको तैयारी से लेकर के सिलेक्शन तक लेकर के जाऊँगा। तो आप अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है। और प्रथम प्रयास में ही मेरा कोशिश रहेगी कि आपको प्रथम प्रयास में ही आपको जो है सफलता दिलवा दी जाए। तो दोस्तों इसमें फिर अगला जो टॉपिक है हमारा व्यवस्थापिका है, उसके जो संरचना है, उसके कार्य हैं, फिर उसके बाद कार्यपालिका, न्यायपालिका, ये भी हम बीए जो आपका जो बैचलर ऑफ आर्ट्स है, बीए में हम पढ़ते हुए आए हैं, तो हमें एक दृष्टि इस पर डालनी है। उसके बाद हमारा नौकरशाही आ जाता है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बनता ही है। उसके नौकरशाही के कार्य क्या है, महत्व, उसकी जो कमिट प्रतिबद्धता है वो एवं तटस्थता है वो। उसके बाद निर्वाचन पद्धतियाँ, जो इलेक्शन मेथोडोलॉजीज़ हैं, उसकी जो क्या-क्या समस्या हैं और उसके क्या-क्या समाधान हो सकते हैं, इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे आने वाली वीडियोस के अंदर। और उसके बाद आपको पॉलिटिकल पार्टीज़, राजनीतिक दल पढ़ने हैं, तो राजनीतिक दल के अंदर इसमें दल जो दबाव समूह है या फिर लोकमत उपयुक्त होता है जिसके लिए वो आपकी अवधारणाएँ हैं वो उसमें पढ़ना है आपको। और ये जो सब जो आपको पढ़ना है वो भारत, लंदन यानी ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस और चीन के विशेष संदर्भ में। तो ये सारी तैयारी कॉम्पैरेटिवली मैं आपको तैयार करके दूंगा, आपको इसमें बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। बाहर से या कोई कोचिंग करने की आपको इसमें आवश्यकता नहीं है, आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं और घर बैठे आपको मैं सिलेक्शन दिलवाऊंगा। इस बात का मैं आज आप यहाँ से आपको यहाँ से प्रॉमिस कर रहा हूँ। हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है दोस्तों, सब्जेक्ट है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। तो इसके अंदर हमारे जो अंतर्राष्ट्रीय सिद्धांत हैं, उसके जो व्यवहार हैं, उसकी जो प्रमुख अवधारणाएं हैं और बैलेंस ऑफ पावर यानी शक्ति संतुलन, सामूहिक सुरक्षा, कलेक्टिव सिक्योरिटी, राष्ट्रीय हित, नेशनल इंटरेस्ट, प्रमुख जो प्रवृत्तियां हैं इसकी, जैसे शीत युद्ध, तनाव शैथिल्य, असंलग्नता आंदोलन यानी नेम। तो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं एवं संगठन वगैरह जो हैं, I M F, I M F वगैरह या फिर और भी बड़े बड़े हैं, W H O, W T O वगैरह, यू एन ओ वगैरह, तो उसको हम यहाँ पर देखेंगे। जैसे संयुक्त राष्ट्र संघ एवं उसके अभिकरण, आसियान, सार्क और उसके प्रमुख मुद्दे जो हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध के अंदर, प्रमुख मुद्दे भी आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका निशस्त्रीकरण एवं अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था, उत्तर दक्षिण वार्ता, दक्षिण सहयोग, तृतीय विश्व अवधारणा एवं समस्याएं, विदेशी नीति भारत की, ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। संयुक्त राज्य अमेरिका एवं रूस और चीन, तो इसका कॉम्पैरेटिव हम इसका अध्ययन करेंगे अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंदर। हमारा अगला जो सब्जेक्ट होगा दोस्तों वो होगा लोक प्रशासन। तो लोक प्रशासन आपने शायद नहीं पढ़ा होगा, या पढ़ा भी होगा बीए के अंदर, या अपने मास्टर में तो आपने पढ़ा ही होगा, नहीं भी पढ़ा होगा तो काफ़ी छोटा सा टॉपिक है ये, इसको हम अच्छे से कवर कर लेंगे, आपका एक भी प्रश्न यहाँ से गलत नहीं होगा। और इसमें जो हमें पढ़ना है भारतीय लोक प्रशासन में, पब्लिक, इंडियन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में, इसमें आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं, सिद्धांत हैं और उसके जो व्यवहार हैं, आइडियोलॉजीज़ वगैरह हैं, वो इसमें पढ़नी है। प्रशासक जो होता है उसका क्या व्यवहार होना चाहिए, उसका जैसे निर्णय करना, डिसीजन मेकिंग हो गया, नेतृत्व के सिद्धांत, संप्रेषण, अभिप्रेरणा, संगठन की संरचना, मुख्य कार्यपालिका, सूत्र स्टाफ एवं सहायक अभिकरण, विभाग निगम एवं स्वतंत्रता नियामकीय आयोग जो सबसे पहले अमेरिका में बना था, कार्मिक प्रशासन, नौकरशाही भर्ती, प्रशिक्षण, पदोन्नति, प्रशासन में सचित्रता, उत्तरदायित्व एवं नियंत्रण, तो ये सब किस प्रकार से प्रशासक के ऊपर लगाए जाते हैं वो हम इन सब का अध्ययन करेंगे। संसदीय नियंत्रण के अस्त्र के रूप में बजट, बजट के बारे में हम चर्चा करेंगे, बजट के जो मुख्य कॉन्सेप्ट्स हैं वो कौन-कौन से हैं, प्रशासन पर विधायी और कार्यपालिका एवं न्याय न्यायिक नियंत्रण, प्रशासकीय सुधार। तो इस प्रकार से किस प्रकार से जो विधायिका है या कार्यपालिका है या न्यायपालिका है वो किस प्रकार से प्रशासन के ऊपर अपना नियंत्रण स्थापित करके रखती है, तो वो हम इसमें चर्चा करेंगे। और प्रशासकीय सुधार क्या-क्या हो सकते हैं वो हम आने वाली वीडियोज़ में विस्तार से जानेंगे सिलेबस के अंतर्गत। तो आप यकीन मानिए दोस्तों, आपका जो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा बोर्ड चयन का जो सिलेक्शन है, आपकी जो वैकेंसी आने वाली है, उसमें आपका सिलेक्शन फॉर श्योर होगा, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। बस आप थोड़ी मेहनत आप करिए और यहाँ से मेहनत मैं कर ही रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन प्रेस रखिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है, क्योंकि आने वाले समय में मैं आपको जो थ्योरीज हैं इनकी वो मैं करवाने वाला हूँ, कौन कौन सी महत्वपूर्ण परिभाषाएँ हैं वो मैं आपको तैयार करवाने वाला हूँ और इसकी स्ट्रेटेजी आपको क्या क्या रखनी है वो मैं आपको तैयार करवाने वाला हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.